नमस्कार, मैं हूं कोमल राव, आप देख रहे हैं NJP haryana. लोकसभा चुनाव संपन्न हो चुके हैं और विधानसभा चुनाव की चर्चा तेज हो गई है। इन्हीं सब चर्चाओं के बीच एक बड़ी चर्चा है आरती राव की। केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह की बेटी और पूर्व सीएम स्वर्गीय राव बीरेंद्र सिंह की पोती आरती राव कहां से चुनाव लड़ेगी, पूरे दक्षिण हरियाणा में आज के टाइम की सबसे बड़ी चर्चा यही है। जैसा कि आप सब जानते हैं, चुनाव जीतने के बाद केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने यह ऐलान तो कर दिया था कि आरती राव चुनाव लड़ेगी, तो अब सबकी नजरें यहाँ अटकी है कि वो चुनाव कहाँ से लड़ेगी। इन्हीं सब सवालों का जवाब हम लेंगे mahesh kumar vaid से, एनजेपी के प्रधान संपादक हैं और वरिष्ठ पत्रकार हैं। सर, आप बताइए, आरती राव कहाँ से चुनाव लड़ सकती है, किस जगह से उनके चुनाव लड़ने की संभावना ज्यादा है?
देखिए, मैं न तो ज्योतिषी हूँ न कोई भविष्यवक्ता हूँ, लेकिन पत्रकारिता में सब अनुमान लगाए जाते हैं।
जी।
तो मेरा अनुमान ये है कि आरती राव बादशाहपुर से चुनाव लड़ेगी। मुझे लग नहीं रहा कि बादशाहपुर से, बादशाहपुर को छोड़ करके वह दूसरी किसी सीट से चुनाव लड़ेगी।
अटेली, अटेली, कोसली, इन सब जगहों के भी नाम आ रहे थे सामने।
हालांकि जी, जी।
तो
देखिए, मैं आपको बताऊं, आरती राव ने, अ, महेंद्रगढ़ जिले में, रेवाड़ी जिले में और गुड़गांव जिले में, जो अहीर बहुल तीनों जिले हैं, इनमें बहुत सारी जगह जनसभाएं भी की, पार्टी का प्रचार भी किया है। इस बार गुड़गांव लोकसभा में सक्रिय रही, लेकिन पहले वो भिवानी महेंद्रगढ़ काफ़ी सक्रिय थी और बावल, रेवाड़ी, कोसली, इन सब में सक्रिय रही है, क्योंकि उनके जो दादा के समय की जो राजनीतिक विरासत है वो पहले पिता के पास पहुंची और पिता भी चाहते हैं कि राजनीतिक विरासत आरती संभाले। तो उनको अब पिता ने लोकसभा चुनाव लड़ा है तो बेटी को विधानसभा चुनाव लड़ाने का अब की बार राव इंद्रजीत ने खुद ही कहा है। और जिस तरह के हालात बने हैं तो मैं कई बार कहता हूं कि ताकतवर भाजपा, कमजोर राव, और कमजोर भाजपा ताकतवर राव, ऐसे समीकरण बनते हैं।
कमजोर
तो इस समय जो परिस्थितियां हैं, उन परिस्थितियों में जो अहीर बेल्ट की सीटें हैं, ग्यारह हम विधानसभा कह सकते हैं, अ, चार महेंद्रगढ़ जिले की, चार गुड़गांव जिले की और तीन रेवाड़ी जिले की। इनमें से एक कोसली सीट पर कांग्रेस ने दो वोटों की बढ़त ली है, बाकी सब विधानसभा सीटों पर लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने बढ़त ली है और इसमें कहीं ना कहीं एक योगदान, बड़ा योगदान राव इंद्रजीत का भी है। तो मुझे लगता है पार्टी, जैसे अभी उनको मंत्रिमंडल में शामिल किया है, हालांकि उनको कैबिनेट रैंक नहीं दिया जिस तरह की उम्मीद की जा रही थी, लेकिन मुझे लगता है उनको टिकट की बात मान लेगी, आरती राव को भी टिकट दे देगी और उनको एक दो समर्थकों को भी भारतीय जनता पार्टी टिकट दे देगी, ऐसा मेरा मानना है। मैं बादशाहपुर को सबसे, अ, सेफ इसलिए मान रहा हूँ क्योंकि बादशाहपुर में इस बार उनकी सबसे बड़ी बढ़त मिली है राव इंद्रजीत को। मैं आपको बताऊं आंकड़े अगर आप जानना चाहें, देखो, मैं बादशाहपुर की इसलिए कह रहा हूँ कि गुड़गांव में पार्टी किसी दूसरी कम्युनिटी के चेहरे को चुनाव लड़वाएगी, क्योंकि यादव बादशाहपुर से पार्टी लड़ाएगी, ऐसा मेरा मानना है। तो यादव में आरती राव है, भारतीय जनता पार्टी के पास राव नरबीर सिंह है, मनीष यादव, एक लंबी सूची है, कमल यादव भी है। लेकिन इन सब के बीच अब आपका सवाल सिर्फ आरती तक सीमित है, तो मेरा मानना है कि अगर बादशाहपुर पर, बादशाहपुर सीट पर आरती राव का दावा राव इंद्रजीत सिंह करेंगे।
अभी अभी आपने कहा कि वहां से कई वो हैं टिकटार्थी हैं बादशाहपुर सीट की अगर हम बात करते हैं तो एक बड़ा नाम है वहां पे राव नरबीर, तो उसमें अगर आरती राव को टिकट मिलती है तो राव नरबीर कहाँ जाएंगे?
जी, मुझे ऐसा लगता है राव नरबीर को भी पार्टी इस बार चुनाव लड़वाएगी। राव नरबीर के लिए पार्टी देखेगी। आज हम चर्चा आरती की कर रहे हैं, तो राव नरबीर को मुझे नहीं लगता कि इस बार पार्टी इग्नोर करेगी, क्योंकि पिछली बार भी उनकी टिकट कटी थी जो, और ऐसा माना गया था कि अगर राव नरबीर चुनाव लड़ते तो वह चुनाव जीत जाते। लेकिन राव इंद्रजीत को संतुष्ट करने के लिए, क्योंकि उनको बेटी की टिकट पिछली बार भी नहीं दी गई, इस बार इस बार पार्टी उनकी बात मान सकती है और उनका लोकसभा क्षेत्र है गुड़गांव, तो उनके लोकसभा क्षेत्र में एक टिकट आरती राव को देने में पार्टी को दिक्कत नहीं आएगी, ऐसा मेरा मानना है। तो बादशाहपुर चाहेंगे राव इंद्रजीत, बाकी तो पार्टी को फैसला लेना है। दूसरी भी सीटें हैं, रेवाड़ी भी है, कोसली भी है, अटेली भी है, नारनौल भी है, महेंद्रगढ़ भी है, वो तो उनकी मर्जी है। लेकिन सब चीज़ें बहुत राजनीतिक गणित से हम देखें तो मैं जो बादशाहपुर बता रहा हूँ आपको, वो इसलिए बता रहा हूँ कि आप देखिए, अब जो राव इंद्रजीत को सबसे ज़्यादा बढ़त मिली वो गुड़गांव और बादशाहपुर से मिली। गुड़गांव से यादव उम्मीदवार पार्टी नहीं उतारे, ऐसा मेरा मानना है, सभी का मानना है यही है। लेकिन बादशाहपुर से जब हम देखते हैं तो सबसे बड़ी जीत एक लाख इक्कीस हज़ार सात सौ चौबीस वोटों से राव इंद्रजीत को बढ़त मिली बादशाहपुर विधानसभा सीट से जो।
जी।
लेकिन आप मान सकते हो कि इस एक लाख इक्कीस हज़ार सात सौ चौबीस में बहुत बड़ी संख्या में ग्रामीण मतदाता भी बादशाहपुर विधानसभा क्षेत्र में जुड़े हुए हैं। तो वहाँ पर अगर इतनी राव इंद्रजीत को बढ़त मिली है तो राव इंद्रजीत निश्चित रूप से यही सोच रहे होंगे कि बादशाहपुर उनके लिए सबसे सेफ सीट रहेगी और बेटी का जो राजनीतिक पारी का, चुनावी पारी का आगाज है, वो बादशाहपुर से बेहतर कोई नहीं हो सकता। इसलिए हम कह सकते हैं कि आरती बादशाहपुर से चुनाव लड़ेगी।
भाजपा से टिकट ना मिलने की स्थिति में भी क्या आरती चुनाव लड़ेंगी?
आरती इस बार चुनाव लड़ेगी ऐसा मेरा मानना है। आरती स्वयं भी इसका खुला ऐलान कर चुकी है और राव इंद्रजीत सिंह भी कह चुके हैं कि आरती चुनाव लड़ेगी। ऐसा लगता है उनको पार्टी में कहीं ना कहीं हाई कमान के स्तर पर, ऊपर के स्तर पर, वरिष्ठ नेताओं के स्तर पर ये इशारा दे दिया गया है कि लड़वाएंगे। और अब आरती को राव इंद्रजीत की बेटी के रूप में न देखा जाए, आरती खुद कई सालों से राजनीति में सक्रिय है और भाजपा की प्रदेश कार्यकारिणी की सदस्य भी रही और अब चुनाव प्रचार में भी रही हैं।
चुनाव प्रचार भी करती है।
तो आरती को एक इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट के रूप में हमको देख लेना चाहिए। और वैसे भी राव इंद्रजीत कई बार ये कह चुके हैं कि जब परिवारवाद की बात आती है तो वो कहते हैं एक डॉक्टर अपने बेटे को डॉक्टर बनाना चाहता है, एक वकील अपने बेटे को वकील बनाना चाहता है, तो एक राजनीतिज्ञ अगर अपने बेटे को राजनीतिज्ञ बनाना चाहता है, राजनीति में लाना चाहता है, तो उसमें बुरा क्या है? इसका मतलब तो ये हो गया कि जो किसी राजनीतिज्ञ का बेटा होना गुनाह हो गया, उसको चुनाव ही नहीं लड़ने देंगे, उसकी तो रास्ता ही रोक देंगे, उसका रास्ता ही रोक देंगे।
तो ऐसे आरती के सहारे इंसाफ मंच को दोबारा जिंदा किया जा सकता है क्या, ये संभावना है?
आ, कोमल, मुझे लगता है कि राव इंद्रजीत राजनीति में स्थायित्व की राजनीति करते हैं। उन्होंने कांग्रेस में जब रहे तो जब वो पहला चुनाव उन्होंने जाटूसाना से लड़ा था विशाल हरियाणा पार्टी से, तो वो उनके पिता की पार्टी थी, उन्होंने दल बदल नहीं किया। विशाल हरियाणा पार्टी का कांग्रेस में विलय हो गया, इसलिए राव इंद्रजीत कांग्रेसी बन गए और वो 35 साल तक लगातार कांग्रेसी रहे। उनके पिता राव वीरेंद्र ने बीच में दल बदल भी किया, इन्होंने नहीं किया। 2013 में राव इंद्रजीत भाजपा में आए। बार बार बात चली कि राव इंद्रजीत पार्टी छोड़ सकते हैं, लेकिन राव इंद्रजीत मजबूती से भाजपा के साथ आज तक भी डटे हुए हैं। तीसरी पारी उन्होंने भाजपा के साथ खेली, अभी चुनाव जीते हैं गुड़गांव से, उनकी जीत का मार्जिन कम रहा है। उस सूरत में राव तेवर दिखा सकते हैं जब भाजपा में उनकी उपेक्षा होगी।
जी।
तो उपेक्षा कब होगी? उनकी बेटी को टिकट लड़ाने से अगर पार्टी मना करेगी तब वह इंसाफ मंच भी जीवित कर सकते हैं और दूसरे कड़े फैसले भी ले सकते हैं। मुझे ये लगता है इस बार आरती राव को जरूर टिकट लड़ाएंगे। हम बादशाहपुर में बात कर रहे थे कि दूसरे चेहरों की, जब बादशाहपुर में राव नरवीर सिंह भाजपा के पास जो नेचुरल हम स्वाभाविक जिनको मानते हैं, उनके अलावा मुकेश शर्मा है, वो भी तैयारी कर रहे हैं, जवाहर यादव है, वो भी लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं, मनीष यादव है, उसने उन्होंने पिछली बार चुनाव लड़ा ही था, और इसके अलावा कमल यादव जिनका मैं जिक्र कर रहा था, तो इतने सारे के सारे ये भाजपा की टिकट चाहते हैं। इन सब में हम देखते हैं बादशाहपुर से तो जो व्यक्तिगत जनाधार का मामला है, पार्टी के जनाधार की बात नहीं कर रहा, पार्टी तो किसी के साथ भी खड़ी होगी तो वो ताकतवर बन जाएगा, जो चाहे वो सुधा यादव के साथ खड़ी हो जाए, चाहे नरवीर के साथ खड़ी हो जाए, जब मैंने ये नाम लिए इनके साथ खड़ी हो जाए।
जी। जी जी।
लेकिन आरती राव प्लस भारतीय जनता पार्टी जब होता है तो सबसे ताकतवर समीकरण बनता है, ऐसा मेरा मानना है। और ऐसा ही ताकतवर नरवीर सिंह प्लस भारतीय जनता पार्टी, ऐसा ही ताकतवर समीकरण वहां बनता है। नरवीर सिंह का भी उन गांवों में अपना जनाधार है। लेकिन एक बात समझने जैसी है, नरवीर सिंह की तुलना में राव इंद्रजीत को पार्टी वरीयता देगी, ऐसा मेरा मानना है। इसलिए मैं बादशाहपुर को चुन रहा हूँ, इसलिए मैं बादशाहपुर को बता रहा हूँ कि बादशाहपुर से आरती चुनाव लड़ सकती है। आप बेशक ये आ, मान सकते हैं कि सौ में से निन्यानवे फीसदी चांस बादशाहपुर के।
तो सबसे अधिक संभावना आपने बादशाहपुर से बता दी, कोसली महेंद्रगढ़ का भी आपने बता दिया, अटेली का, रेवाड़ी से क्यों नहीं?
आ, कोमल देखो, आरती राव पिछली बार रेवाड़ी से टिकट मांग रही थी। आ, उनके पिताजी चाह रहे थे कि आरती राव को टिकट मिले, लेकिन राव इंद्रजीत अंतिम समय में उनको कहा गया कि भाई किसी को आप दिला लीजिए, परिवार में टिकट नहीं देंगे, तो उन्होंने सुनील मुसेपुर को टिकट दिलाई। राव इंद्रजीत जितनी ताकत लगा सकते थे उतनी ताकत पिछली बार लगाई और उस ताकत को लगाने के बावजूद वो मामूली वोटों से हार गए। वो उस सूरत में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी यहाँ आए, मुख्यमंत्री मनोहर लाल भी यहाँ आए, जेपी नड्डा भी यहाँ आए, तो उन तमाम परिस्थितियों के बावजूद अगर यहाँ से सुनील मुसेपुर हार गए तो राव इंद्रजीत शायद रेवाड़ी से रिस्क लेना नहीं चाहे। रेवाड़ी में उनको रिस्क लगेगा। और एक और बड़ी बात है, इस बार का जो विधानसभा चुनाव, इस बार का जो लोकसभा चुनाव हुआ, राव इंद्रजीत को पिछले लोकसभा चुनाव में रेवाड़ी से नब्बे हज़ार के करीब बढ़त मिली थी, इस बार उनकी बढ़त छत्तीस हज़ार रह गई है। तो ये बड़ा नुकसान जो है उनके लिए माना जा रहा है। तो इस बात से हाँ, मुझे नहीं लगता कि वो रिस्क लेंगे।
वो रिस्क नहीं लेंगे यहाँ।
हालांकि लड़ा सकते हैं, वो इस बात को सोच सकते हैं कि मैं आरती को लड़ा करके पिछली हार का बदला ले लूँगा, और आरती यहाँ मुकाबला भी कड़ा कर सकती है। लेकिन मैं जो सेफ सीट की बात करूँगा वे कि सेफेस्ट, सबसे सुरक्षित सीट कौन सी हो सकती है, तो बादशाहपुर की करूँगा, इसलिए मैं बादशाहपुर की बात कर रहा हूँ।
धन्यवाद सर। आपने सुना आरती राव कहां से चुनाव लड़ सकती है, कहां से उनके चुनाव लड़ने की संभावना ज्यादा है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी ही किसी चर्चा के साथ दोबारा मिलेंगे। धन्यवाद।